इस नमश्कार दोस्तों मैं संजय खान स्वागत करता हूं दोस्तों मैं एक नई सीरीज लेकर आया हूँ आज आपके लिए हम क्या करने वाले हैं बच्वों आपके लिए हम हर वीक में मौक टेस्ट के सोलुशन्स के जस्क साथ में कुछ एक पॉस्टन की सीरीज लाएंगे जो पर्टिकुलर किसी एक अच्छे टॉपिक से रिलेटेड होंगी आज इस सीरीज का पहला एपिसोड में शूट कर रहा हूं जो मैंने चुना है टॉपिक वो है आपकी क्वाड़र्ट कट लेकर आया हूं कुछ चुनिंदा सवालों के साथ मैं आपको इसको सब्जाता हूं कि अगर कोई भी एक्वेशन है जो कि रिप्रेजेंट कर सकते हो आप आप एक स्क्वेर प्लस बी एक्स प्लस सी बराबर जीरो से तो दोस्तों हमें कम से कम दो चीजे पता होनी जरूर की जिससे आप कोई भी कोउशन जल्दी से जल्दी स्था कर सकते हो एक स्क्वेर प्लस बीएक स्प्लस सी में सम ओफ रूट होता है माइनस बीवाई ए और प्रोर्डिक्ट ओफ रूट होता है दोस्तों सी बाई ए जहां इस एक्वेशन की पावर दो के अधार पर इसकी नम आजाए कि विछॉप का फोलव एक्वेशन है sum of roots 5 तो आप देखो कि इन में से minus B by a करने पर 5 कहा बन रहा है पहले equation में minus B मतलब minus minus 5 और a मतलब 1 minus minus 5 हो जाएगा plus का 5 और कितना दे रख़ा है 5 तो इस equation में बन रहा है तो check करो कि कहीं किसी दूसरी question में तो नहीं बन रहा, यहां पे बिल्कुल भी नहीं बन रहा है, तो positive है minus 5 आ जाएगा, यहां 6 दे रखा है, तो इसके चारों option हो जाते हैं जनाब गल्थ, आपके पास अब एक सही answer मुझूद है, screen पे वो है option number A, आप समझ गए होगे sum of root का मतलब क्या था, ल जरीए नहीं करना है सवाल को, इसके दो root alpha और beta हैं, यह याद रखिये, तो जैसे, suppose कीजिए, आप से वो exam में पूछ लेता है, first point, एक हूँगा मैं इसको, alpha square plus beta square निकालो, अगर alpha beta ax square plus bx plus c बराबर 0 के root है, तो normally, अगर आप पहली बार chapter आप पढ़के जा रहे हो, आपको क concept के through करते हो सवाल, concept क्या रहता है, a plus b का whole square कर देते हैं, तो a b minus कर देते हैं, यानि a और b का मतलब alpha beta से हैं यहाँ पे, तो मुझे a alpha square plus beta square ही मिल जाएगा, alpha plus beta आपको दे रखा है, sum of root होता है, alpha beta product of root होता है, इसके आधार पे आप इनकी value रख लेते हैं, तो minus b by a का whole square minus 2 c by a, यानि, अब देखिए, यह हो जाता है, b square over a square minus 2 c by a, जब मैं इसका lcm लेता हूँ, a square आया, यहाँ b square minus a से a कटा, 2 a c, तो दोस्तों मैं यह कहूंगा, कि मेरे लिए, आज से alpha square plus beta square की value मैं ऐसे ना find करके, इस तरीके से मैं find up करूंगा, जो मेरे लिए हो जाएगा super shortcut, तो कुछ ऐसे ही super short values जो पूरा solve करने के बाद result हमें मिले होंगे, मैं आपके सामने कुछ चुनिंदा values लिखूंगा, आप उनको याद कर लेना, बस paper में आने का इंतजार करेंगे, paper में आएगा सवाल, तो हम उसको direct value के आधार पे solve करेंगे, यदि आपके स सामने कभी आजाएं कि 1 upon alpha plus 1 upon beta का मान बताओ, अगर किसी particular equation के quadratic equation के दो root alpha और beta है, तो आप याद रखिए, आप करने वाले हो alpha plus beta into alpha beta, same अदार पे, तो दोस्तों जब आप alpha plus beta करते हो, तो क्या आजाता है, sum of root minus b by a, और alpha beta कितना आजाता है, c by a, a से a कटने के बाद आजाता है, minus b by c, तो क्यों ना मैं आज से इसके लिए, केवल इतना याद कर लूँ, कि minus b by c, e value होगी, अगर मेरे से पूछेगा कभी 1 by alpha plus 1 by beta, तो देखते हैं, इन में से किस question में ये चीज़ पूछी गई है, ये देखिए, इस सवाल में पूछी किसी equation के x square plus 9x plus 5 के तो 1 over alpha plus 1 over beta बताईए, minus b, minus 9 by c, 5, अगर मैं direct करता हूँ, तो minus 9 by 5, सीधा मुझे मिल गया, यानि मुझे कुछ भी करने के जरूरत इस particular way में नहीं थी, तो आप आप देखिए, इसके साथ हम कितनी values ऐसी हैं, जो बगब कर सकते हैं, याद कर सकते हैं, ल पूरे पार्ट को, जैसे अगर कभी पूछ ले, alpha over beta, plus beta over alpha, तो इसके लिए आपको बस यह याद रखना है, 20 square minus 2ac over ac, अगर आप से कभी पूछ ले, alpha cube plus beta cube, तो आपको याद रखना है, 3abc minus b cube over a cube, अगर आप से कभी पूछा जाए, कि 1 over alpha cube plus 1 over beta cube बताओ, तो आपको याद 3abc minus b cube over c cube, अगर आप से पूछ ले, कभी भी, एक्जाम में, alpha square over beta plus beta square over alpha, तो आप याद रखेंगे, इसका मान है, 3ac, 3abc minus b cube over a square c, अगर आप से पूछा जाए, alpha की power 2 over beta की power 2, बीटा की power 2 over alpha की power 2, तो आप याद रखेंगे, b square minus 2ac का whole square by a square c square minus 2a square c square, अगर आप याद रखेंगे, तो आप कोई बीटा की power 4, तो आप याद रखेंगे, b square minus 2ac over a square का whole square minus 2c square by a square, अगर आप याद रखेंगे, तो आप कोई भी question को जल्दी से जल्दी कर पाएंगे, जैसे सवाल number 2, यह mock test में भी आया था, मैंने इसको detail solution से कराया था, लेकिन आज मैं super shortcut से करा रहा हूं इसको, अगर मेरे को दे रखी है, उसने alpha, beta किसी equation के दो root हैं, और यह वो equation है, जिसके root alpha, beta थे, तो हमें बताना है इसका मान क्या होगा, तो हम basically क्या करने वाले है, alpha square by beta square, beta square by alpha square, हमें पता रहेगा, कि alpha, beta कभी भी किसी equation के root होंगे, तो इसकी value दोस्तों होने वाली है, b square minus 2ac का whole square, minus 2a square c square over a square c square, यह value होने वाली है दोस्तों, याद रखिए, alpha square by beta square plus beta square by alpha square, अब यहाँ पे a, b और c तो आप यहाँ से देखी लोगे, आप इसको compare कर लो, x square plus bx plus c से, तो a का मान कितना है दोस्तों, एक, b का मान कितना है, minus p, minus p का whole square, 2ac का whole square, minus 2, a square means one square, c square means q square, over a square, c square means q square, अब जरा मैं इसको solve करके देखता हूँ, तो यह क्या बनता है, यह बनता है, p square, minus 2q का whole square, minus 2q square, over q square, तो देखो, कितना सरल तरीके से, जैसे ही whole square खोलूँगा, तो यह answer होगा, a square, बी स्क्वार, 2a, b, p की पावर 4, बटे q square, चार में से 2 गया, 2 बचेगा, तो मैं यहां लिख सकता हूँ, 2q square, 2q square by q square, 1, आ जाएगा, q square से q square कटके, तो 1 into 2, 2 बचेगा, 2, 2s are 4, p square, q by q square, तो ध्यान से देखो, q square से q square गया काम से, q से यह q गया काम से, तो p की पावर 4, बटे q square, minus 4p square बटे q plus 2, तो सीधे सीधे दोस्तों आंसर मिल गया, बिल्कुल सूपर सोट तरीके से कर लेने से, आ जाते हैं हम अपने आखरी सवाल पे, यह हमारे मुख 155 में भी आया है सवाल, कह रहा है, alpha और beta, अगर root है किसी equation, ax square plus bx plus c के, तो alpha 1 plus 1 into beta plus 1 का मान क्या होगा, तो दोस्तों इस question को आप कर सकते हो, आपको जैसे मैंने अभी sum of root, product of root मिटाया, तो मैं इसका solution बता देता हूँ यहाँ पे, आप यह सारी values note down कर लेना, तो आप इस particular question को कर पाऊगे, सारे questions आप note कर लिए होंगे, स्क्रीन रोग के आप note कर लिजिए, तो मैं जैसे ही अभी सवाल का मान बता रहा हूँ, देखे क्या होगा, alpha, beta plus alpha plus beta plus 1, मुझे इसका मान बताना है दोस्तों, alpha, beta होता है sum of root minus b by a, alpha, beta, product of root c by a, alpha plus beta sum of root minus b by a, plus 1, तो यह आगया, c minus b plus a by a, means a plus a minus b plus c by a, तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताईए, मैंने 6-7 formulas लिखे, जिनके बिल्कुल सुपर shortcut result से, उनको याद कीजिए, क्योंकि paper में आने वाला सवाल देखी, last time जब हमने करा था, तो मैंने यह question दो तरीके से कराया था, मैंने value let करके भी कराया था, कि आप alpha, beta को आप मान लो, 1 मान लो, 2 मान लो, 2 मान लो, और उसको पूरा detail से कराया था, लेकिन उन दोनों ही तरीके से कम time मुझे आज लगा, इस question को करने में, तो मैं भी कुछ ऐसी ही नई नी चीज़े discover करके आपके लिए लेकर आ रहा हूं, इस particular सीरीज में part 1 जादा से जादा शेयर करना, ताकि हम इसका part 2 लेकर आएं next week, और आपका काम ये रहेगा दोस्तों, कि आप topic पूरा वीडियो देख लेने के बाद मेरे को अगले वीडियो के लिए topic सज़ेस्ट कीजिए, comment में आप लिखिये जो आप topic करना चाहते हैं, तो questions of the week part 2, next week हम लेकर आएंगे, कुछ चुनिंदा questions के साथ, कुछ अच्छे topics को हम लेकर आने वाले हैं, तो बने रही हैं हमारे साथ, मेसंजर खानल विदा लेना चाहूंगा, चलिए, धन्यवाद.